बढ़िया राजब देखिए यहां पर जो आपने किया था आपको द्यान होगा तो अब मैं यहां पर explain करना शुरू कर रहा हूं यह फर्सक्वेशन है जो के मैंने खोला गुआ तो यहीं से मैं explain करना शुरू करूंगा कि किस किस के क्या answer होंगे जहां जरूवत होगी solve करके द आप लोगों को यह first 10 questions जो हैं इसमें actually क्या है यह odd man out वाले type के questions हैं जो आप काफी कर चुके हैं तो यहां पर देखिए यह numbers लिए थे 17, 27, 29 और 37 यह तीन नंबर जो हैं यह prime numbers जानी अभाज्यसन क्या हैं 17, 29 यह सब अभाज्यसन क्या हैं खाली 27 जो है यह भाज्यसन क्या है यानि इसके factor होते हैं तो अभाज्यसन क्या तो आप लोग जानते ही हैं वो numbers जो किसी दूसरे numbers से divide नहीं होते हैं अलावा उस number खुद या एक तो 27 जो इसके factor हो सकते हैं 3 into 3 into 3 इसके अलावा 3 into 9 भी हो सकता यानि 3 से भी divide होगा 9 से भी होगा सकता 20 से भी होगा तो यह number अलग है तो इसलिए यही answer होगा इस question का ठीक है तो सबने यही लगाया था अभी कमबच्चे दिखाई दे रहा हैं ओके अभी तो खाली चार रिस्पॉंस नजर आ रहे हैं मुझे चलिए जादा पर चला गया अभी तो यह अभी प्राव सालग मैंने इस लाइड नहीं बनाया थे तो से गिया था उसी में मैंने यह mark कर दिया था यहां पर देखी सेकंड यह question है अगर आ रहा है स्क्रीन पर आप लोग वोग तो तो यहां पर जो बाकी नंबर से देखी यह 12 144 तो इसके factor 44 के 144 के क्या होंगे 12 इंटू 12 इसी तरह 156 जो इससे पहले 13 लिखा हुआ है तो इसके factors है 156 के यह देखी इंटू 12 ठीक है और 144 के 12 इंटू 12 इसी तरह 180 के 15 इंटू 12 लेकिन 176 के जो हैं वो 16 इंटू 11 यहां पर 12 नहीं है यह अलग है और उसे बाकी सब में जो पहले नंबर लिखा है वो और और दूसरा जो उसका factor है वो 12 यहां पर दोनों ही इतिफाक से 12 हैं कि यहां नंबर भी बारा दिया था 12 से यह डिवाइट भी हो रहा है यहां 13 दिया था और 13 से इसे बाग देंगे तो बारा आएगा इसमें भी बारा आएगा 15 से अगर 180 को बाग देंगे तो यह खाली के नदर आ रहा था आपको अब चलेंगे थर्ड क्वेशन पर ठीक है यह थर्ड क्वेशन आ गया तो थर्ड क्वेशन है यहां पर OE3, XD6, VK2, TH3 यह चार यहां पर एक्सप्रेशन दिये थे जिसमें O और E तो इनके जो सीरियल नंबर्स हैं यह 15 और 5 इदर 3 रिखा हुआ है तो इसमें दीखी इस सीमेटरी क्या है E का सीरियल नंबर 5 है और 5, 3 दा 15 तो इन दोनों का प्रोड़क्ट 15 आ रहा है ऐसे ही D4 होता है और यहां 6 लिखा हुआ है चार शक के 24, X का 24 होता है K 11 नंबर होता है और 2 बाद में लिखा हुआ है तो 11 दूनी 22 तो यह तीन नंबरों में सेम सीक्वेंस है लेकिन यहां पे H 8 होता है बाद में 3 लिखा है तो 8 ते यह 24 होना चाहिए थे लेकिन P का सीरियल नंबर 16 है तो यह औरों से अलग है इसलिए यह 4 नंबर हो गया ठीक है अब चलेंगे question number 4 पर तो यहां पर 4th question में क्या फास बात से देखिए है H J N X यहां पे देखिए एच I J K L M N इसके बाद X ऒपलकु लास्स में आता है मगर हैं यह ascending order में अब यहां पे देखिए A फिर K फिर E फिर W तो E बीच में जो है यह के से पहले आता है तो यह ascending order में नहीं रही ठीक है इसी तरह P N T O तो यहां पे भी यह ascending order में नहीं रहे चुंकि O जो है वो T से पहले आता है और P जो है वो N के बाद आता है तो यह सारे जो है गड़बण है इनका order जो है प्रॉपर नहीं अब यहां पे देखिए यह अलतमश का मैंने पेपर लिया था तो अलतमश ने पिंसिल से लिखा हुआ भी है यह 8, 10, 13 इसके बाद 24 तो यानि यह सब देखिए सेरियल ओडर जो है यह ascending order और यहां पे 1, 11, 5, 23 तो यहां पे 5 बीच में आ गया तो यह ascending order नहीं रहा यहां पे इसे ही इनों में लिखा हुआ है 16, 14, 20, 15 तो यहां पे भी हुई है ascending order में नहीं रहा है 16 के बाद 14 नमबर आ गया, 20 के बाद 15 आ गया, ऐसे ही यहां पे LC, UF जो है 12, 3, 21, 6, 6 तो बहुत छोटा है यह बाद में आ गया, ठीक है सी बीच में छोटा आ गया तो यह तीन अलग है, H, J, M, X जो है वो अलग है, वो ascending order में इसलिए इसका अंसर यही होगा, ठीक है तो यह clear हो गया, इसके बाद है question number 5, ठीक है, 5 नदर आ रहा है स्क्रीन पे आपको, यह 5 में और उपर करता हूँ, यह 5, 5 में यह locate लिखा हुआ है और इसके सामने O, L, C, T, A, E, यही रेटर्स हैं मगर order बदल दिया, अब यहाँ पे अगर इन पे सीरियल नंबर यह अलतमश ने डाला हुआ था, बिल्कुल ठीक अप्रोच था, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह नों सीरियल डाल दिया और यहाँ सीरियल देखा, यहाँ पे 2, 1, 3, 5, 4, 6 आ गया, ऐसे ही यहाँ पे भी इनों सीरियल डाला हुआ है, और इसके भी इनों ने सीरियल डाले, तो यहाँ पे भी देखिए, वही सीरियल, 2, 1, 3, 5, 4, 6, यहाँ पे भी 2, 1, 3, 5, 4, 6, ठीक है, ऐसे ही, यहाँ पे भी आ गया, कावाड और O, C, W, R, A, D, इसमें अगर करेंगे, यहाँ पे order बदल गया, यहाँ पे वो order नहीं आया, यहाँ पे आया, 231, 564, तो यही अलग है, ठीक है, इसलिए यह answer है, इनों ने भी इसी को टिक किया हुआ सकती, इन कोई, तो इस तरह से, इनका भी यह सही है, और यही answer है, खटा, यहाँ पे यह, और उपर कर दूँ ही से, ठीक है, तो अब देखिए, इसमें यह जो तालोग दिया हुआ है, समचार पत्र, संपादक, तो संपादक कौन होता है, समचार पत्र को चलाने वाला, एक तरह से उसका मारी की समझ, फिल्म को बनाने वाला कौन होता है, निर्देशक, किताब लिखने वाला कौन होता है, लेखक, ल बनाता नहीं है तो बनाने वाला यह नहीं है यहाँ पर रेलेशन अलग हो गया इसलिए तीन जो है और में न इट हो गया घ्लिएर होगी आप लोगों को यह च्छे था अब हम साथ को उपर करेंगे यह साथ है तो यहां पर देखिए यह जो हमारे ग्रह हैं उनके वैसे तो यह अंग्रेजी में भी नाम उदर दिये हुए थे मगर मैं आप लोग क्योंके हिंदी जाद अच्छी तरह समझते हैं तो हिंदी वाला ही पोर्शन स्क्री नेप्चून को हिंदी में वरुन कहते हैं मार्स को मंगल कहते हैं लेकिन सैटर्न जो है उसे बुद्ध नहीं कहते हैं उसे शनी कहते हैं इसलिए यहां पर यही आंसर होगा यह अलग है और उसे ठीक है तो ऐसे ही अब आठ्वे क्वेश्चन पर हम चलेंगे यहां पर देखिए यह कुछ नाम दिये हुए आठ्वे क्वेश्चन में ग्रेफाइट इसके बाद मोती हीरा कोईला तो यह ग्रेफाइट हीरा और कोईला यह ऐसी चीज़े हैं जो माइन्स में से यानि कान में से निकलती है यानि जमीन में से यह सब क्या है ग्रेफाइट है, हीरा है, कोईला है एक ताजबात और है इन तीनों यह तीनों कार्बन की ही अलग-अलग रूप है ग्रेफाइट, हीरा और कोईला जो है कार्बन के तीन अलग-अलग रूप है ठीक है तो इसलिए इन में एक चीज़ कॉमन है कि यह तीनों कार्बन के रू है और माइन्स से निकलते हैं यानी जमीं से निकलते हैं और मोधी जो है सीव के अंतर होता है यानी जिन्दा जानबर का हिस्सा है ठीक है यानी जीव का हिस्साथ यह और उसे अलग है तो इसका अंसब्स यही होता है कि यहां पर कुछ जगाओं के नाम दिये हुए नाइफ कुछ नाम दिये हुए यह कुछ नाम दिये हैं बड़ी को सिक्किम और पीज हो रहा है यह पीनों क्या है यह स्टेट लेकिन साथ में चौथा नाम जो है यह कोहिमा है यह स्टेट नहीं है यह नागा लेंड की राज़्दानी है तीस लिए यह अलग हो गया तो हमारा अंसर यही है अब यह दस्वां क्वेश्चन है यहां पर स्क्रीन पर आप लोगों को दिख रहा है ठीक है तो यहां पर आई-एम-एफ यून की गई है पूरी दुनिया की फ्लाई के लिए और सार्थ जो है यह नौ देशों का एक संगटा तो यह पूरे आलोवर्ड में सब इसके मेंबर नहीं है और बाकी सारे जो ओर्गनाईजेशन हैं यह इंटरनेश्नल ओर्गनाईजेशन है जो के दुनिया की वैलपेर के जिसमें नौ देश हैं तो यह और उसे अलग है ठीक है तो यहां पर यह रिलेशन एक दिया हुआ है सारी कुश्चन आगे जो आएंगे इन कुश्चंस में कितने कुश्चन हैं एक मिनट में 힘कर कर देता हूं यह 11 से लेकि बीस तक इस तरह के कुश्चन आएंगे तो इसमें आपने जैसे'll ट्रेक्टिस में कीला भी था अनुपाद उ समानुपाद के निशान लगे है तो इसका मतलब यह होता है कि समाने पाद के बाईं तरफ जो रिष्टा है वही दाईं तरफ होना चाहिए तो यहां पर अभी पहला क्वेश्चन इसका आपको नजर आ रहा है यानि क्वेश्चन नमबर 11 इसमें जो रिष्टा 20 और 11 में होगा वही 102 और इसके बाद वाले नमबर में होगा तो 20 और 11 में क्या है देजी 20 को अगर हम 2 से भाग दें तो 10 आता है और 10 में एक जोड़ दें तो 11 इस तरह से 11 है ऐसे ही 102 के साथ हमें करना होगा तो 102 को भी 2 से भाग दिया तो एक 50 आया इस एक 50 में जोड़ देंगे तो पावन आ जाएगा इसकी यह आंसर हो जाएगा पावन ठीक है बावन जो है यह हमारा अंसर हो क्लियर है इसमें कोई डावट तो नहीं ओके अब मैं नेक्स है यहां पर भी जो लेट साइड में रिलेशन होगा वही राइट साइड यह थोड़ा टिपिकल यहां पर काफी आप लोगों को सोचना पड़ा होगा कि किस तरह से रिलेटेड है और 68 और 130 कोई तुकनी बैठती है और फिर अचानक यहां साड़े 300 दे दिया बीच में वाय दो गुणा 17 यहीं सतरा चौक और 60 और यहां पर नमबर दिया हुआ है 130 130 के फैक्टर क्या होंगे 13 दो और 5 पांच दुनी 10 हो गया यहां पर विजीर हो यहां पर विजीर हो तो यह 10 तो देखिए इसलिए आया दोनों में तो 10 दोनों में कॉमन होना चाहिए और यहां पर न सतरा में से चार अटाएंगे तो 13 तो 13 दाई 130 तो यहां पर भी अब यहां पर यह नमबर नहीं दिया है 350 दिया है तो 350 को हम क्या करेंगे 10 से भाग दे देंगे क्या हो जाएगा 35 गुणा 10 इसकी गुणंखंड हो गए तो यानि 35 से इससे पहले वारे नंबर का कुछी संबंद होना चाहिए तो अब यहां पर आप नंबर देखें यहां पर जो नंबर दिये थे इनके भी गुणंखंड मैंने करके रख दीए 216 के दो गुणा 2 गुणा इस तरह से आगए यहां 210 है दो तिया च्छे पंजे 30 30 सत्ते 210 और यहां 222 को 2 से भाग दिया 111 आया 111 को 3 से भाग दिया तो 37 आ गया तो यहां पर यह नंबर देखी 35 के करीब आ गया और इसमें भी वही तालमेल है जैसे यहां गटाने पर आ रहा था कि 37 मेंसे अगर 2 गट आ देंगे 35 आ जाएगा ठीक है यही वह नंबर है जो इससे रिलेट हो सकता है चुंकि 240 के भी इतने डेहर सारे प्राइम नंबर नहीं आया यहां प्राइम नंबर 17 था तो 17 से 13 मिला था ऐसी यहां 37 से 35 मिला तो 35 गौना 10 तीन सो पचास हो ठीक है अब यहां पे फिर हुई एलफाबेट का जो सीरियल नंबर है उस पर आ गया अगला क्वेश्चन तो 13 क्वेश्चन यह स्क्रीन पर आपके दिख रहा है इसमें क्या है टी और जे इन दोनों के सीरियल नंबर क्या है टी का 20 होता है और जे का 10 होता है तो 20 को 10 से बाग देंगे 2 आएगा ठीक है तो इ यहां पर 3 होना चाहिए इसलिए इसका अंसर यह 3 है ठीक है अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 14 पर तो यहां पर D E 10 H I इसके बाद यह रहा है तो D E क्या होता है D 5 होता है तो सुरी 4 होता है और E 5 होता है पांच चोग 20 बीस को दो से भाग देंगे तो 10 आजाता है इसके आगे 10 लिखा इस तरह से आया है पांच चोग 20 बीस को 2 से भाग दिया 10 ह क्या होता है ओट होता है आई 9 होता है तो 8 ने 72 72 को 2 से भाग देंगे 30 आ जाता है तो उलतमशन ने 36 पर टिक यह नहीं पता है इन्होंने कैसे कैलकुलेट किया है बाराल तो यहां पे इन्होंने 45 पता नहीं कैसे लिखना हुआ था चलिए पता नहीं कैसे किया था लेकिन यहां पे यह सीक्वेंस है तो 36 ही इसका आंसर होगा इनका भी यही था अब यहां पे है एराउंट और इसके आग चाहिए अब इनको और इनको compare करके देखिए क्या है तो इसमें देखिए ये around को ये लिया गया है और इसमें इसमें क्या तालोग है देखिए A के बाद B C D, R के बाद S T U, यानि दो-दो अक्षर के बाद वाले दिये हुएं D के बाद E F G, N के बाद O P Q, U के बाद V W, इसके बाद X तो यह यानि दो अक्षर छोड़के, तो नहीं यह यहां पर देखिए इसी डिये पुलिस यहां लिकलिया है, और पुलिस के नीचे इनके बाद वाले लेटर लिखे पिर उसके बाद वाले यानि दो दो लेटर याद है इसके बाद दो छोड़ के जो तीसरा है वो यहां लिख लिए वो ही हमारा आंसर होना चाहिए तो वो आंसर यह दो नंबर पर था ठीक है यह आंसर हो गया तो यह आपका question number 15 था अगला भी 16 भी serial पर डिपेंड करता है देखिए 16 में क्या है कि pocket और इसको इन्होंने expand करके यह लिखा है अब B से एक पहले एक बात क्या होता है A और C इसलिए मैंने जोड़े बना कर रख दी है B की जगा यह A सी लिया है U की जगा T और B तो T, U, B ठीक है और इसके बात है B और D तो B, C, D यानि यह अक्षर जो है B, A, C के बीच में आएगा U, T और B के बीच में आएगा C, B और D के बीच में आएगा K, J और L के बीच में आएगा K, J और L के बीच में और E, T और M के बीच में, T, S और U के बीच में यानि इससे एक पहले और एक बात की अक्षर लेके उनके जोड़े बना दीए यही हमें बोनस में करना पड़ेगा बोनस के भी एक पहले और एक बात मैंने यह लिख लिए B से पहले A होगा, O से पहले N, N से पहले M होगा, U से पहले T, S से पहले R और इसके बाद B से बाद में C, O, P, N, O, U, B, S, T तो अब इसके और इसके यानि इन अक्षरों के और इनके जोड़े बना दीए वो जोड़े जब हम बनाएंगे यह आजाएगा एक यह A, C, N, P, यह N, P आ गया, इसके बाद M, O, यह M, O आ गया, इसके बाद T, B, यह T, B आ गया, इसके बाद R, T, यह R, T आ गया, यह यह आनि तीन नमबर ही इसका आजाएगा, ठीक है? अब चलते हैं 17 से यह थोड़ा सा अगर इनका तो कोई मतलब ही नहीं कंपनी फिर भी होती है डिफेंस सर्विसेज में जिसका मतलब होता है कि सेना की कुछ टुपडी लेकिन नॉर्मली करनल जो है रिस्पॉंसिबल वो रेजिमेंट का होता है और मेजर जो है बटालियन का होता है इसी से रेलेटेड यह क्वेशन थे यहां पर खाली इन दोनों के बीश में कंफ्यूजन हो सकता था कंपनी और रेजिमेंट तो इसका अंसर रेजिमेंट होगा इसके बाद है कुश्चन नमबर 18 आपके स्क्रीन पे यहां देख तो रहा है तो अब 18 पे आते हैं तो यहां पे कांगला, गुजराथ, कोचीन जगाफाजी है तो कांगला क्या है? गुजराथ का पोर्ट है यानि कांगला इसे पोर्ट और गुजराथ इसी तरह कोचीन इसे पोर्ट और कैरला पोर्ट कैसे कहते हैं? बंदरगाद यानि समंदर का वो किनारा जहां पे जाहाद वगरा उतरते हैं उसे पोर्ट कहते हैं तो गुजरात का जो पोर्ट है वो कांदला में है और केरला का जो पोर्ट है वो कोचीन में है ठीक है तो यहाँ पे केरला में कोचीन है इसलिए केरला ही इसका अंसर हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पे तालुख किस तरह से दो चीज़े आपसमें रिलेटेट हैं इस पर्ष चूने से क्या होता है? महसूस होता है. चूने से, इस पर्ष करने से महसूस होता है. और नमस्कार करने से क्या होगा? सामने वारा आपका सुईकार करेगा आपके नमस्कार को. ठीक है? या यूँ समय लिए इस नमस्कार को सुईकार करना होता है, इस पर्ष को महसूस करना होत तो दोनों तरह से एकर हम सोचें सुईकार करेंगी बनता है ठीक है अब कम से कम जवाब अगर नमस्ते से नहीं भी दोगे क्या गरोगे सर तो कम से कम हिलाद होगे उसी को कहते हैं सुईकार करेंगी ठीक है ऐसे ही जैसे मुस्लिम्स हैं वो असलाम वालेकुम कहते हैं जवाब से वालेकुम्स्सलाम। उसका जवाब जोग हो। एसे यहां पर कंश कर गुए तो आपमी आङ सुीकार करता यहां तो आदमी सुीकार करता है अब यहां 20 समय sudah क्वेशन जो है है ठोड़ा सा नीचे peachy Double तो यहां पे पहाडी परवत धारा कादी स्थां तो पहाडी जो है इसे कहते हैं परवत के छोटे से भाग को पहाडी कहते हैं यानि चोटी पहाडी या चोटा परवत पहाडी कहते हैं यानि परवत का छोटा रूप पहाडी है और धारा काई का छोटा रूप नदी का जब यह पहाड पे निकलती हैं धाराएं वही आगे चलके जब मैदान में आती हैं तो बड़ी नदी का रूप धारा कर लेती हैं ऐसे ही पहाडी परवत का छो निस्कलन होगा इनसे कोई तालोग है नहर अलग चीज है नहर तो अर्टिपिचल होती है इनसान बनाता है और धारा और नदी यह आपस संबत देते हैं ठीक है किलियर हो गया यह यह क्वेश्चन नंबर है 21 तो यहां पर यदी एक निश्चित कोड और यंटल को M-B-U-O-F-J-S-P लिखा जाए तो उसी कोड में कावर्डली को कैसे लिखा जाता है अब इससे ज़रा गौर से दी L के बाद M आगा है तो यहां इसका जो कोड लिखा गया है वो L को पलंड दिया है यहां पर जो एंड था यहां स्टार्ट है और इससे एक बाद L-M यहां O था यहां पर P आ गया तो O का नेक्स लेटर लास्ट में आ गया आर का S से पीछे आ गया यहां इनी अक्षरों को एक आगे लेटर लेके और उनको पलड दिया है ठीक है ऐसे ही यहां पर भी होना चाहिए तो यहां पर भी इसको एक एक बाद में लेंगे तो सबसे पहले तो एक एक नेक्स मैंने करके यहां लिख दिया दे कि C का D, O का B, W का X, A का B, R का S, D का E, L का M, Y का Z और इसको फिर पलड दीजिए यह पलड के आ गया यही हमारा अंसर होना चाहिए तो बन पर मोज़िए ठीक है क्लियर हो गया यह तो यहां पर आपको अब इस स्क्रीन पर उपर नदर आ रहा होगा बाइसमा क्वेश्चन तो बाइसमा भी कोड पर अधारित है तो यदि एक निशिक कोड मंकी को यह लिखते हैं तो यहां पर भी कुछ उसी तरह है देगिए एम के बाद एल आता है एल यहां लास में चला गया लो के बाद एल जो है एम से पहले आता है और ओ से पहले एल आता है एम से पहले एम आता है के से पहले जे आता है ए से पहले डी आता है वाई से पहले एक्स आता है यहाँ पे भी कोई है, कि बाद वाला एक एक शन दिया और उसे पलट दिया, तो ऐसे ही tiger के साथ किया गया है, तो tiger को हम क्या कर देंगे, इसको भी वैसे ही कर देंगे, तो इसमें पहले वाला इस से क्या हो जाएगा, T से पहले S हो जाएगा, I से पहले H हो जाएगा, G से पहले F हो जाएगा, E से पहले D हो जाएगा, R से पहले Q हो जाएगा और इसको फिर पलट दीजे, इसको जब पलटेंगे तो Q पहले हो जाएगा, फिर D आ जाएगा, फिर F आ जाएगा, फिर H, फिर S, यह आप आंसर हो जाएगा, ठीक है? किलियर हो गया है? ओकी. यह 23rd question है, तो एक निश्चित code में, fire को Q, H, D, E, और move को Z, M, W, E, लिखा जाएगा है, तो coding के समान नियम का पालंग करते हुए, ओवर शब्द के लिए code क्या होना चाहिए? इस तरह के उसमें क्या होगा, जो यहाँ दिया हुआ है, उसी के साब से चांटना होगा, यहाँ पूरी alphabet पे अधार इतनी है, तो यहाँ देखिए, चार अक्षर थे और इनका यह दिया, तो यहाँ पे, अब इन अक्षरों के लिए, F की जगा Q कर दिया, I की जगा H कर दिया, R की जगा D कर दिया, तो हमें जो अक्षर चाहिए थे, यहाँ O, B, E, R, तो यहाँ R की जगा D था, तो यहाँ देखिए, मैंने R की जगा D लिख दिया, इसके बाद आगे चलते हैं, M हमें नीच आईए, O, O की जगा M है, O की जगा M ले लिया, इसके बाद V की जगा W है, B की जगा W ले लिया, और E की जगा E ही रहा, E की जगा E ही रहा, तो ओबर में यह चार अक्षर आए थे, O की जगा M कर दिया, V की जगा W कर दिया, E की जगा E रहा, R की जगा D कर दिया, तो नयाक्ष जो हमें शब्द मिला वो यह ठीक है यह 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 नहीं कोड हो गया MWED किलिया यह इसका अंसार होगा तो यदि कंसेप्ट को UNMULQR यहां पर भी वोई सिस्टम है कि यहां हर अक्षर के लिए यह अलग कोड जो इसी order में दिया है उसे हम लेंगे ऐसे ही friend को यह लेंगे तो उस कोड में predict को कैसे लिखा जाएगा तो अब इनी से देख देखे अब C की जगा क्या था वो C की जगा रख दिया तो इस तरह से predict में जो अक्षर आ रहे हैं और इन अक्षर होके यहां पर जो लिए गए थे इस अक्षर में यह तो जो भी इसमें common थे यह predict के वो मैंने देखी underline कर दिये हैं और उनकी जगा यह मैंने नीचे code इन के लिख दिये तो यह हमारा code हो जाएगा यहां पर दिये देगी qsltgur ठीक है तो वो यहां पर change कर दिया यानि यह इसका answer हो जाएगा ठीक अब बात करेंगे question number 25 तो यदि reason को पांच believed को साथ के रूप में code किया जाए यहां पर खाल बात किया है इससे पांच वांच से तो तालुक मिलाना असान नहीं था सबसे पहले number इसमें count कर लिया हमने लेटर्स का एक दो तीन चार पांच छे लेटर्स के छे का पांच लिया यह एक कम कर दिया इसी यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ में कम किया साथ इसका code ले दिया है government यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो दस में से एक घटाएंगे तो नौ आ जाएगा इसका code 9 होना चाहिए ठीक है तो यह इसका answer 9 होगा यह इसका answer हो गया यह question number 26 है तो एक निश्चित code में order को अब इसमें code देखी यह दिया तो मैंने यह code इन सारे अक्षरों के ऊपर यहां लिख लिए और board का यह आगे दिया हुआ था यह आगे यहां से यहां तर तो इसका भी मैंने इसके ऊपर लिख लिए पैचान के लिए और फिर उस code में order को कैसे लिखा जाता है यहां जैसे O का जो भी था O के ऊपर यह मैंने X लिखा हुआ है तो O के नीचे X लिख लिए A इस वाले में आया यह देखी परसंटेज का निशान था A की जगह तो परसंटेज लिख लिए था B की जगह यह O दिया हुआ था तो O लिख लिख लिए इस तरह से इन अक्षरों को मैंने यहां लिख लिख दिया और इससे मिला कर देखा जिस जो भी मैच करता है वह हमने यहां पर यह मैच कर रहा था ठीक है अब यहां पर आया जब हम नाम बदर देते हैं चीजों के बारिश पानी है यानि बारिश की जगह पानी पानी की जगह सड़क सड़क की जगह बादल बादल की जगह आकाश और आकाश की जगह समदर अब हमें जो चाहिए वो हम नोट करेंगे और समंदर पस है तो यहां गह रहा है हवाई जहास कहां उड़ते हैं हवाई जहास कहां उड़ते हैं आकाश में तो आकाश क्या है समंदर आकाश की जगह यानि समंदर लिया जा रहा है और हवाई जहास आकाश में तो यहां आकाश का जो भी कोड़ था वो हमार कर द यहां भी उसी तरह का है यदी धूल को वायू कहा जाता है वायू को अगनी कहा जाता है अगनी को जल कहा जाता है जल को रंग कहा जाता है रंग को वर्षा कहा जाता है वर्षा को धूल कहा जाता है फिर मचलियां कहां रहती है जल में रहती है यानि पानी तो जल को क्या किया गया था वो पहली मैंने यह अंडरलाइन कर दिया तो जल को रंग यानि रंग जो है वही इसका आंसर हो अलतमाश मैसेजिस आप लोगों के नहीं आ रहे हैं विल्कुल कुछ समझ में नहीं आ रहा है यहां सब चले गए हलो कितने बच्चे हैं ज़रा कुछ तो मैसेज कीजिए मुझे पता चले कि मैं खाली बात कर रहा हूं किया आप लोग वाकई मौझूद हैं कि सुन रहे हैं आप लोग कुछ मैसेज चीजिए मुझे समझ में आए यहां आप लोग मौझूद हैं कि कितने लोग हैं जरा सब मैसेज करके दिखाईए फिर रंग वाला किलियर हो गया अच्छा देशा भी हैं हुआ जोयाद यह हैं चलिए और लोग चलिए तो अब यह है 29 तो यहां कह रहे हैं एक निश्चित कूट भाषा में 123 का अर्थ है उज्वल छोटा लड़का 145 का अर्थ है लंबा बड़ा लड़का इसमें कॉमन क्या है लड़का और इन दोनों में जो अक्षर दिये थे गिंती वाले इसमें एक कॉमन है यानि लड़के का एक हो गया इसलिए लड़के के नीचे मैंने या बन मार कर दिया अब दूसरा सेट जो है यहां पर कह रहे हैं लंबा बड़ा लड़का और 637 का अर्थ है सुन्दर छोटा फूल तो यहां पर देखिए छोटा जो है वो तो अल्रेडी आ चुका छोटा जो है वो दो में कॉमन था एक इसमें कॉमन था 637 में और एक 123 में और इनमें कॉमन किया है तीन यानि छोटे का मतलब तीन हो गया तो हमें दो नंबर पता चल गया है वन और थिरी तो अब आप देखिए उजवल छोटा लड़का इसमें छोटा भी पता चल गया लड़का भी पता चल गया उजवल रह गया तो जो मार्क नहीं हुआ यहां पर मार्क क्या नहीं हुआ था टू नहीं हुआ था यही उजवल का कोड होगा इसलिए हमने तू पर टिक कर दिया इस तरह कि थोड़े से ट्रिकी होते हैं उसमें मार्क करना होता है कि कौन-कौन से आप जो हैं वो फाइंड आउट कर सकते हैं तो उसमें कॉमन दे लेते हैं सीधा एक ही तरीका कोई इसमें ऐसास बात नहीं है तो अब तीसमा क्वेश्चन देखिए यहां पर कह रहा है कि निश्चित कूट भाषा में 617 का अर्थ है मीठा और गरम और 735 का अर्थ है काफी मीठी है तो देखिए मीठा कॉमन है और यहां नंबर साथ कॉमन यानि मीठे का मतलब साथ हो दिया यह स्वीट 7 मैंने लिग दिया इसका कॉट ठीक है आगे कहते हैं कॉफी मीठी है तो उसके बाद है और 263 का अर्थ है चाए गर्ब तो गर्म जो है मीठा और गर्म यहां पर मीठा और गर्म आया था तो होट के लिए अब इसमें कॉमन क्या है दीकि यहां 263 यहां 670 यह चे कॉमन होट के लिए इसलिए छे ले लिया अब इसमें है या इस कॉफी मीठी है चाए गर्म है इन दोनों में कॉमन क्या है यह 253 यह 263 कॉमन है इसकी जगा क्या है की जगा तीन ले लिया कॉफी कॉफी जो है वो कहां पर आईए देखी कॉफी मीठी है अब इसमें पांच नहीं पता चला और यहां कॉफी रह गया था तो कॉफी का पांच हो गया ठीक है तो इस तरह से यह हमें सारे पता चल गए इसके बार ए एंड या और तो और जो है यहां पर और यहां पर तो और इसमें बचा हुआ था तो साथ तीन पदा चल गया थी यानि और जो है पांच हो जाए तो पांच तो कॉपी था सर्थे बचा याल हें बचा क्यां मीठा और गरम हां तो इसमें पदा चल गया था स्धा चेत रह गया थे गचीति काफी मीठी और चाए गर्म है, तो है का पज़ा चल गया, गर्म का भी पज़ा चल गया, चाए रहेगी, तो चाए के लिए इसी दिए तो हो जाएगा, तो पूछा क्या था? निश्चित निमलिकित में किसका अर्थ होगा कौफी गर्म है किस से पता चलेगा कौफी पाँछ है और है तीन है कौफी इस पाँच और तीन हो गए गर्म क्या है वह हमने दिया था छे यानी 536 उसका कौड़ हो जाएगा अब आगे जो हैं यह चिन्नों वाले आगए यानि गणित का मामला कैलकुलेशन यहां पर चेक करना होगा 31 से 35 में चिन्नों का करम गलत दे दिया है और इसको सही करके हमें हल करके चेक करना है कि सयार आएगे ठीक है तो इसमें पहला कुश्चन यह 31 है कि आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा तो अब इसमें देखिए यहां पर जो दिया हुआ था आठ यह चौबिस बारा को चार से बाग देंगे ती तो चौबिस और पांच उन्तिस उन्तिस में से तीन रटा तो यांग से यह भए गया है तो या और गया है तो या इसमें सही क्या है इसको मैंने सेकेंड को टिक किया यहिए माइनस और भाग निशान इनको अपसमें अगर पदर दो इस और यहमाइनस है। यहां पर बाग कर देंगे। पर अगर बाग कर देंगे तो यह और भाग कर देंगे तो यह मंद्धा गोंगा देगे। यहां जान जाकए तो भाग कि यह अगी ani मायनम तो भाग ही रहा। 3 कुणा 8 और यह जगा सेउतशनप 7 भाग कर दिया ought तो पांच और दो साथ, साथ में से चार गज तीन बचे, जिस तरह से यहां पे भी तीन था, यह हमारा सही हो गया, यानि दो नमबर जो है, इसका सही आंसा है, ठीक है, इसके बाद 32 मा, स्क्रीन पर आपके आ रहा है, आतो रहा होगा, चलिए और उपर कर देता हूं, यह 32 मा ह यहां पे इसी कल्टू देखी कहीं नहीं है, चारो आप्शन जो हैं इसमें, इसी कल्टू नहीं है, न यहां पे न यहां पे न यहां पे, तो यह इसी कल्टू सतरा जो है, यह तो एस इस रहेगा, यानि इससे पहले के जितने हैं, उनको हमें चेक करना है, यहां पे जो पह यहां पे बुणा और प्लस था इन्हे आपस में बदल के कर के देखता है तो दो गुणा 3 था दो गुणा 3 की जगा 2 प्लस 3 कर दिया और 3 प्लस 6 था इसकी जगा 3 गुणा 6 कर दिया माइनस 12 को 4 से बाग दिया था ये as it is रखा मैंने ब्रैकिट अपनी तरफ से लगा दी है ताकि आपको अंदादा हो कहां यहां पर हमने क्या किया 12 को 4 से बाग दिया 3 आगया सबसे पहले यही होना चाहिए बॉर्ड मास के असाफ से और 6 का 3 में बुणा हो होना चाहिए तो 6 ती 18 तो 2 और 18 20 हो गए 20 में से 3 गए 17 17 यह आना था यानि पहला अप्षे नहीं सही हो गया ठीक है अब आते हैं 34 पे 34 में भी आप देखेंगे कि इसमें भी इजी कल्टू चारों में से कहीं नहीं थी यानि इजी कल्टू और उसके बाद वाली संक्या ऐसे रही यह जाए जिरो आर्ट थी यहां पे जो कुछ करना है वह करना है अब यहां पे सबसे बड़ी संक्या 16 तो इसको और चोटा करने का रास्ता यह था कि घजो और बड़ा ऊप्टिन के किया वहाग कि दो थे बाल की जगा गुणा करने की और बड़ा हुझा यह तो नहीं सभी है कि इसको तो चोड़ देंगे अगला बाल की जगामिशनाग की जगामिशनाजिई माइनस की जगा भाग देखी हो जाएगा 16 बाग आठ माइनस चार और पांच और दो इनका अपस में गुणा यह है एज़िट इस रहेगा तो पांच दूनी दस इसलिए मैंने रख दिया 16 को आठ से बाग देंगे 2 आजाएगा 2 प्लस अब यह दस में से चार गए 6 यह इन दोनों का सीधा यह मैंने सलूशन निकाल गए यहां 6 रख दिया 6 और दो आठ हो गए यह सही आ गया लेकिन इसमें क्वेश्चन में क्या है कि इसमें 2 और 3 दोनों का मतलब एक है क्योंकि मााइनस को अगर बाग से बदल दें बाग को माइनस से बदल एक यही बात तो यानि 2 और 3 सेम है तो यहां पर यह ठ्वड़ा सा यह देने में सरकार को गल्ती हो गई है एक ही question के 2 option दे दी नहीं होना चाहिए था लोंकि आन्ड़ों की उन्द्रिक करदेंगे वह दोनों साह होंगे कि दोनों सेम जिसमें घबराईए गमत अगर आपने तीन साही किया या दो साही किया दोनों को साही को मानना पड़े कि यह की क्वेश्चन के दो आंसर दे दी बाकि दो गलत है यह और यह गलत है और दो साही है ठीक है तो यहां पे इसी कल टू चारों मिनी आजा है तो यहां पे यह प्लस और गुणा को आपस में बदलना था यहां भाग वाला जो है वाग की जगा माइनस है कि पांच को चार से भाग देने में प्रेक्शन आ जाएगा और इधर प्रेक्शन है नहीं, तो सबसे पहले भाग अटाने की सोचना था, इसलिए भाग अटाके अगर गुना करते हैं तो बड़ा बहुत हो जाता, चुंकि यहां तो अलेडी गुना था, और इसको अगर भाग करेंगे तो चार बटा तीन यह भी प्रेक्शन में आ जाएगा, इसलिए यह भी नहीं हो सकता था और यह भी नहीं हो सकता था, तो हम तीसरे नमबर पे आएगे, इसमें क्या था भाग की जगा माइनस, इसकी जगा नेगेटिव और जो नेगेटिव था, उसकी जगा भाग हो जाएगा तो छे को हमने इस लिए नीचे ले गए तो नो प्लस पांच ये तो एज़ इस रहा है और यहां भाग की जगह यह माइनस हो गया अब आगे था चार गुणा तीन माइनस छे तो इसकी जगह हो जाएगा चार गुणा तीन पटा छे चुंकि छे से भाग देना एनस की जगह यहां भाग हो गया तो चाAR तीए बारह बारह को शे से बाग देने तो आ जाएगा या यंसामली इा तीन से से छे को भाग दिया दो आया दो से चार को बाग दिया दो आ गया तो नो, पांच, चौदा, 14 में से доб गये, बारह बती ठीक है वे? 12 धराइशन अब चलते हैं आगे के डारेक्शन और डिस्टेंस वाले आगे तो यह कह रहे हैं कि यदि आप उत्तरपूर की ओर मुझ करके दस मीटर आगे चलते हैं तो यहां पर देखिए उत्तर पूरप यह डारेक्शन हो गया उत्तर और पूरप के बीच यानि यह डारेक्शन यह जो दिखाया तो इसमें 10 मीटर चले इसके बद मौएं मुडते हैं यहां से बाएं मुड गए नागुए डिकरी से और चले हम साथ मीटर इधर चले तो यह लगबग इसी लाइन पर नौर्थ डारेक्शन इसी पर हम पहुच जाएंगे तो इस लिए इसमें पूछा गया था तो आप हैं कहां पे हैं यह पूछ रहें यापकी प्रावबिक इस्थिती के उत्तर में होने भी सही लगाया हुआ है यही इसक यूज निकालेंगे यह लगबग दस है यह साड़े साथ है तो अब यह पतार जीरी करीब ही होगा कि नौर्थ महीं आ जाएगा यहीं आंसर सही है ठीक है यह भी वही डारेक्शन और डिस्टेंस का है यहां कहते हैं कुणाल उत्तर की ओड़ दस किलो मीटर चलता है यह पहले उत्तर की दिशामिंग दस किलो मीटर गया तो यह 10 मैंने यह आरो लगाया यह 10 रिका हुआ देगी है इसके बाद ही कहते हैं वहां से वह दक्षण की ओड़ छे किलो मीटर चलता है यानि अब आउट टर्ण हो गया वापस आगया दस गया और छे वापस आगया तो अब यहां पर पॉचिया वह जगाई है ठीक है दिख रहा है आपको और यहां पर आने के बाद वह क्या करता ह फिर वो पूर की ओर तीन किलो मीटर चलता है यहां पॉचने के बाद यानि छे किलो मीटर वापस आगे फिर तीन किलो मीटर पूर अपकी डेशा में चलता है यह इदर तीन किलो मीटर चलता है अब यहां से जहां से चला था उससे कितना डिस्टेंस हो गया यह चार हो गया ये तीन हो गया अब यह पूछ रहा है वो अपनी सीटिंग बिंदू के संदर्ब में कितनी दूर और किस दिशा में है ये देखी अथे उत्तर पूरब में है कुछे ये यहाँ पे बीच में पूखिया ना तो ये उत्तर में है अपना पूरब में रहे उनके बीच में यहाँ पर जगाknowskभ है इस जगा तो कितनी दूर है उत्तर पूरभ है और दूर निकालने के लाइए यह हाइपोटेने हुआ यह परपेंटिकुलर यह बेस तो लिस यह लोग जो है परपेंटिकुलर और बेस हैं तो अगर हम इसको को solve करेंगे तो अंडर्रूट 3 square plus 4 square इसी कल्टू कितना हो जाएगा अंडरूट 9 plus 12 यानि अंडरूट 25 अंडरूट 25 का हो जाएगा 5 तो 5 किलोमीटर उत्तर पूर 5 किलोमीटर उत्तर पूर्र या पाफ सही अशर हो जाएगा एक है यह अर्दिसमा क्वेश्चन आ गया तो इसमें क्या है एक नदी पच्चम से पूरव की और बैती है पच्चम से पूरव की और यह इस इधर मैंने एरो इसली लगाया हुआ इधर की तरफ बै रही है और रास्ते में बाई और मुड़कर एक पहाड़ी के चार और अर्दवरत बनाती है तो यहां पर यह बाई और मुड़ गई और यह पहाड़ था उस पहाड़ के गुलाई में दोगा तो उसकी गुलाई में गोंके वापस इसी जगा गई अर्दवरत बनाती है और फिर संकॉ को बनाएगी यानि फिर दोबारा पूरब की दिशा में हमाँ हो जाएगा तो अंत्रता कहां किस डियारेक्शन हो जाता तो पूरब की तरफ दोबारा में जाएगी चुए यहा आई जब एट एंटर करेगी तो वर्टिकल होगी और यहां से जब लेफ्ट मुडएगी ऐसी ड एक व्यक्ति की और इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा इससे कहा? महिला से उसकी माँ यानि इस व्यक्ति आदमी जो खड़ा था उसकी तरफ इशारा करके कहा उसकी माँ तुम्हारे पिता की इकलोती बेटी है अब ये महिला से बात कर रहा है उससे कह रहा है कि तुम्हारे पिता की इकलोती बेटी है कौन? उसकी माँ उस आदमी की माँ जो है तुम्हारे पिता की इकलोती बेटी है तो महिला पुदी हो गई तो यानि ये महिला इस व्यक्ति की माँ हो गई किसी लिए माँ इसका अंसर हो ठीक है क्योंकि एकलोती कह रहे हैं तो एकलोती है और इसके पिता हैं तो महिला अगर ये एकलोती है तो ये खुदी हो गई ठीक तर ये खुद कौन है इस व्यक्ति की तरफ इशारा करती हुए काहता है, महिला से काहता है कि उसकी माँ जैनि इसकी माँ और इसकी माँ ही कौन है, यह खुदी है तो इसलिए इसका संबन्द क्या हो गया, है माँ हो गया इसमें शायद इन्होंने गलत मार कर दिया तो यह क्लियर हो गया अब बात करते हैं चालिस की तो यह भी कोई रिष्टे पे अधारे तो यहां पर दीदी लिखा हुआ है तो दीदी की जगा दादी होना चाहिए था यह मिस्प्रिंटिंग है शार ठीक नहीं कराई गई तो यहां पर कहा है राहुल ने अमन से कहा कल मैंने अपनी दादी की बेटी के दादी की बेटी कौन हो गया इकलोते भाई को हरा गया अब वो इकलोता है वो दादी का बेटी का भाई है तो यानि दादी का बेटा हो गया और इकलोता है तो यानि इसका भाई कोई नहीं है और ये क्या कह रहा था कल मैंने अपनी दादी की बेटी के इकलोते भाई दादी की जो बेटी है तो वो इसकी बुआ हो गई और इसकी बुआ का भाई और भू भी इकलोता तो इसका बाप हो गया ठीक है तो राहुन ने किसे हरा है से उस में मैंने यह लिग दिया है तो दीदी के साप से वह had said , ठादी के साव तो आपक है वह राइट रीम साइड में जब है जब मैंने चेक किया नी सब मुझे पता चला कि हा यह गलत है यह misprinting अवर इसको ऩश्माद निलाओ एक है 41 से 50 ये सीरीज वाले आ गए इसमें ये missing term जो है प्रिशनवाजचक चेन वहाँ पे आपको number insert करना होंगे ठीक है? तो सीरीज वाले question आ गए इसकी तो बहुत practice कराई थी मैंने ठीक करना चाहिए थे चलिए यहाँ पे ये series ये 0, 6, 24 और ये मैंने बताया था कि जब हमें कोई fix difference नदर आए कोई चीज sequence नदर ना आए ऐसे क्यूंकि जीरो इसके बाद 6 पर 24 पर 60 पर 120 पर 210 पर 210 ऐसे देखने में भी कालमेल नहीं नदर आता है तो ऐसे मैंने बताया था difference नेका लिए और अगर एक बाद difference से नभी हो दुबारा उस difference का difference नेका लिए तो वही pattern यहां पर किया है तो 0, 6 के बीच पर 6 का है 6 और 24 के बीच 18 24, 60 के बीच 36, 60, 120 के बीच में 60 और 120, 210 के बीच में 90 यह दे कि increasing होता जा रहा है और एक pattern लग तो रहा है मगर भी clear नहीं है यह दे कि 6, 3, 18, 18, 18, 26 और 36 और 36 और 60 डारेक्ट टेविल में नहीं है इसलिए एक बार और difference ले जाए यह ऐसे pattern नहीं मालुक चलता था जब हमने इनका दुबारा difference लिया तो 6 को 18 से गटाया तो 12 आया इन दोनों का difference 18 आया पर 24 आया पर यह 30 आया तो इस हिसाब से यह 6, 6 बढ़ता चला गया अब एक sequence हो गई 12, 6, 18, 18, 18, 26 और अगला होना चाहिए 24 और 6, 30 और अगर इसे 30 मानते हैं तो फिर उससे अगला क्या होना चाहिए 60, 30, 90 तो यहां पर 120 और 90, 210 तो ठीक हो गया तो इस हिसाब से अब यहां पर अगला क्या होना चाहिए 30 के बाद 6 और बढ़ा दिये तो 36 हो जाएगा यानि यह 36 हमने अपनी तरफ से ले लिया तो 90 और 36 मिलके 126 हो जाएगी जैसे देगी 60, 30, 90 इसी तरह 90 और 36 126 तो यह नबर आ गया यह difference है जो इसमें जोड़ना चाहिए 210 में, 210 में 126 जोड़ेंगे तो 336 आज जाएगा यही आप पर required number 126 जोड़ने पर तो यह आपका answer यहां मौजूद है, PC को आपने टिक कर दिया यहां पर चार, साथ, बारा, उनने सट थाइस, चार और साथ के बीच में तीन का परक है, साथ और बारा के बीच में पांच का बारा, साथ उननेस, उननेस, नोट थाइस यहां पर देगान इस तो यहां पर तीन, पांच, साथ, नो, तो जाहिरेख दो-दो कापार है और और नंबर है, दो नंबर जोड़ते चले जाएकी, तीन दो-पांच, तबारा, साथ दो-णो तो नो, तो नो, इहां पर गयारा होना चाहिए, अंतर यानी अगला, default हो गयार मिलके कितने हो जाएंगे 49 हो जाएंगे आगला नमबर 49 तो यहां पी टिक कर दिया इनका भी आंसर सही है तो यहां पे D E F H I J M N O प्रागे खाली तो यहां पे देखिए D E F F के बाद होता है G और इसके बाद लिखा है H I J अब J के बाद M दिया हुआ है J I M के बीच में K और L भी आजाएंगे यहां A गायब था यहां दो गायब तो अगली बार तीन गायब होना चाहिए M N O P Q R और उससे आगे के तीन सीरियल से हैं D E F H I J M N O इसी तरह यह हो जाएगा S T U तो S T U पहले पे ही आंसर है कि आपका आंसर हो जाएगा यह थोड़ा टिपिकल है यहां पे K M F I अब K K के बाद यह यहां पे I E A तो देखिए I फिर J फिर K I J K ऐसे ही G H I E F G यहनी उल्टी सीक्वेंस चल रही है E F G G H I I J K और इनके बाद वाले जो अक्षा है M के बाद N O P और P के बाद Q R S S के बाद T U V यहनी दो दो आएगा तो E V के बाद दो अगर हम लेंगे तो W X आ जाएगा W X के बाद क्या होता पाई होता तो इधर E से पहले D आएगा और D से पहले C C D E E F G G H I I J K तो सीक्वेंस बन गई तो C Y और अब देखिए नमबर यह पांच पांच इसके बाद आठ पर ग्यारा चौदा तीन तीन बढ़ते चले जा रहे हैं यह नमबर देखिए मैंने लिखें पांच आठ ग्यारा चौदा तो तीन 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 अगर चौड़ते चले जाएंगे पांच तीन आठ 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 तीन ग्यारा ग्यारा टीन 14,14,13 तो अग्ला नमपर 17 हो उना चाहिए C Y 17, C Y 17 यहाँ पर ठीक है यह आंसर हो गया कि लिए दिखनी रहा था आपको प्राव रूपर करों अब कि लिए रहे हैं इस तरह से सीक्वेंस की ऊपर की यह पहले अक्षर हो की और पीछ वाला जो है अब एम एन ओ पी टीट्यू आर एस स्टी यू वी तो वी के बाद डब्लु एक्स वाई वाई हो तो इधर यह यह एधा यह से पहले डी डी से पहले सी तो सी वाई और यह अक्षर जो है यह नमबर जो है पांच आट ग्यारा चौदा इनन सम्में तीन-तीन का पर गए तो सब्सक्राइब करें तो यह देखता हूं मैं आप सेम टाइप के हैं तो आपके नमबर स्वाले सारे हो जाएंगे इसके बाद Missing Alphabetical Series है वो कल स्टार्ट कर लेंगे तो टाइम कापी हो गया आप लोग लोग लगए होंगे तो यहां पर देखिए फिर उसी तरह का आगया 2A11 4D13 12G17 इसमें आपस में किस तरह से है जरा देजिए यहां 2 यहां 4 तो 2 to the 4 इसके बाद 4 के बाद 12 है तो 4 यह ले लिया पोर 3 दा 12 तो अभी 12 ले लेंगे और यहां पर देखिए पहले 2 से multiply किया था इस 2 में तो इस 4 आए चार को next number 2 के बाद क्या होता है 3 4 3 दा 12 12 के बाद अब यहां पर तू अपनी दरफ से लिया था यहां 3 तो अब पोर लेंगे तो 12 पोर दा 48 हो जाएगा यहां जो नमबर है वो 48 हो जाएगा अब यहां पर ए के बाद D है फिर जी है ए डी सी डी ए के बाद E F G जी के बाद H I J होना चाहिए ठीक है यहां जी के बाद 2 लेटर गायब है उसके बाद next यानी J तो यह हो जाएगा 48 J बाद वाले अब देखिए 11 13 17 तो 11 दो 13 13 4 17 तो दो यहां पर बड़े थे और यहां पर 4 बढ़ गए तो आप 6 बढ़ना चाहिए 17 6 23 या इस तरह से हो सकता था 2 4 8 तो उसके लिए 25 होना चाहिए था मगर 25 यहां इतिफाक से कहीं नहीं इसलिए हमने 23 को ही मान दिया यानी 24 6 इस तरह से यानी यह वाला आपका अंसर हो जाएगा ठीक है तो यहीं पर खतम करते हैं आपका 15 गंटा हो गया शुरू किये तो बाकी कल इसी टाइम शाड़े आठ बजे आ जाईएगे तो आधा यह फस पेपर कल पर रिप्टा लेंगे और उसके बाद फिर हम सेकंड पेपर इसका ले लेंगे ठीक है ओके ठीक है कल मलाकात होगी अल्ला आपिस बा BYE BYE तबी कि यह खत्म करने के बाद यह इस पेपर आपका मैं पहले अग्सप्ले और पेपर आपके जो सब्चेक्ट्स हैं सबसे पहले को मैं आप लोगों को सबसे जादा प्रवाबलम है तो मैथ मैं ले लूँगा, आप लोगों की मैथ इंप्रूव हो जाए, मैथ में आप बिलकुल एक्सपर्ट हो जाए, मैं चाहता हूँ क्लास में भी मैंने मैसूस किया था कि मैथ में ही आप लोग औरल कैल्कुलेशन तरह मुश्किल से कर पाते हैं तो मैथ पहले ले रहता हूँ, लेकिन मैं दो तीन दिन से ढूंड रहा हूँ, आपकी बुक मुझे नहीं मिल पा रही है आज मैंने अल्दमच से भी कहा था, उन्होंने भी मालुम किया है, अब कल वो लड़कों से मालुम करेंगे आपके नॉलिज में भी अगर कोई बच्चा ऐसा हो जो के नाइंथ में चला गया हो, उसके पास अगर एड़की ये बुक पढ़ी हो, तो आपको मैं पढ़ाना चाहता हूँ सब्सक्राइब मैथ, फिर साइंस, फिर SST, इंगलिश, तो इन चार सब्सक्राइब की बुक्स अगर आपके नॉलिज में किसी के पास हो, तो उससे आप बात कर लीजेगा और मुझे मैसेज कर दीजेगा, जो भी उपैसे मांगेगा, मैं दे दूँगा, ये बुक्स मैं ले लूँ अता कि आपको मैं अच्छी तरह पढ़ापाँगा, तो मेरे पास ये बुक्स नहीं है मेरे पास जाज़ा सीबी एसी के सुटेंट आते हैं, तो सीबी एसी में या तो प्राइवेट बुक्स चलती ही या इन्सी आर्टी की चलती ही, यूबी गॉर्मेंट वाली बुक्स मेरे पास हैं नहीं, वो मिल जाएं तो मैं आपका फिर ये चारो सब्जेक्ट शुरू कर करा दूँगा, सबसे पहले मैथ करा दूँगा, मैथ मैं आप लोग मुझे ये बता दीजेगा कि आपके क्लास में कौन-कौन से चैप्टर हो चुके हैं और कौन सा चल रहा है, सबसे पहले मैं वो ले लूँगा जो करंट आप कि या चल दा होगा ताकि आप अपडेट हो और फिर जो पीछे के चूटे हुए होंगे वो मैं करा दूँगा आप, वीज-वीज मैं वो कराता रहूँगा और साथ में जो करंट होगा वो चलते रहेंगे, ठीक है? तो आप लोग क्लास से पिछड़ेंगे निए, ठीक है? तो कल इंशालला मुलाख़ात होगी साड़े आड़ बजे, अल्ला आपेस!